अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ यू। आज की इस video lecture में हम बात करने वाले हैं द Covid-19 Pandemic, जो लिखा है Jane Goodall ने, ठीक है। 6th Sem English के syllabus में इस बार सबसे पहले तो आपको एक बायोग्राफी दी है स्टीव जॉब्स की, उसका एक एक्सट्रैक्ट, एंड उसके बाद आपके दो एसेज हैं, सबसे पहले स्पीकिंग इन टंग्स एंड उसके बाद द Covid-19 Pandemic। तो आज की इस वीडियो में वही Covid-19 Pandemic हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। अ, मेरी जो वीडियो है वो थोड़ी लेट आई क्योंकि कुछ रीजंस थे, एंड उसके बाद जो वीडियो है उसमें भी टाइम लगता है क्योंकि इस बार का जो आपका syllabus है तो वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है एंड नोट्स बनाने में ज़्यादा टाइम लगता है। बाकी वीडियोस वगैरह बनाने में उतना टाइम तो नहीं लगता, बट नोट्स में लाइक टाइम लग जाता है। तो एंड दूसरी चीज़ कि मैं क्वांटिटी से ज़्यादा लाइक क्वालिटी पे फोकस करता हूँ, तो उस वजह से थोड़ा टाइम तो लगता है। तो एंड एक और चीज़ मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि जो वीडियो है अगर वो थोड़ी लंबी भी बन जाती है, लाइक थर्टी थर्टी फाइव मिनट्स अगर आपको, अ, अगर वीडियो बन जाती है तो आप ये पूरा टाइम वीडियो को दो, ठीक है। एंड अ, अगर आप ये टाइम इसे अभी दे देते हो तो आप, आपको दोबारा ये टाइम इसको देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मेरी वीडियोस में मैं कोशिश करता हूँ कि जो हर कोई चीज़ है उसको डिस्कस करने की, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है जहाँ से मुझे लगे कि क्वेश्चन, अ, पूछ सकते हैं, तो एंड, अ, समरी में सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर मैं कर ही देता हूँ, ठीक है। तो अगर आपको ये टाइम इसे अभी देना पड़ेगा, आपकी सारी जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएगी। एंड मुझे नहीं लगता कि आपको फिर और कोई वीडियो देखने की ज़रूरत है, एंड, अ, ना तो इस वीडियो को फिर देखने की ज़रूरत है। हाँ, एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के लिए आप जहाँ से फिर पढ़ना चाहते हो, जो देख सकते हो, तो वो आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ, मैक्सिमम चीज़ें मैं इसमें मेंशन करता हूँ एंड, अ, मेरे, मैं जो वीडियोस में बोलता हूँ मेरे नोट्स में वही चीज़ें होती हैं। तो, अ, फिर आपको क्या करना है, आपको वीडियोस नहीं देखने हैं, फिर आपको खाली वो नोट्स देखने हैं, तो आपकी जो सारी चीज़ें हैं वो आपको याद हो जाएगी जो भी मैंने बोला है, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी लंबी भी लगे तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिए ताकि आपकी जो सारी चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाए। तो, अ, वीडियो लंबी होने में कोई दिक्कत नहीं है, बस, अ, आपको ये अगर टाइम देना है अभी, अगर आप इसे ये टाइम दे देते हो अभी तो आप रिग्रेट नहीं करोगे कि हमने इसे ये टाइम क्यों दिया, क्योंकि, अ, आपके लिए फ़ायदेमंद होगा इंशाल्लाह। तो चलिए वीडियो, अ, शुरू करते हैं। तो जो Covid-19 Pandemic है इसकी हम डिटेल्ड जो समरी है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। एंड उससे पहले तो, अ, राइटर के बारे में, टेक्स्ट के बारे में एंड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स के बारे में हम डिस्कस करेंगे। एंड, अ, फिर जो ये समरी है, सॉरी ये जो टेक्स्ट है लाइक, अ, द Covid-19 Pandemic, तो इसकी एक डिटेल्ड समरी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। About Jane Goodall. Now let's talk about the writer or author Jane Goodall. Jane Goodall, born 1934, Hampstead, London, is a world-renowned English primatologist and anthropologist who is best known for her study of chimpanzees. Her dad gave her a chimpanzee that sparked her interest. She went to Gombe Stream National Park, Tanzania in 1960 to study chimpanzees.
She got BA degree from Newnham College, Cambridge and a PhD in ethology from Darwin College, Cambridge, using her chimp research for her thesis titled Behavior of Free Living Chimpanzees. तो जो ये जेन गुडॉल थी तो ये पैदा हुई थी 1934 में हैम्पस्टीड लंदन में। तो ये दुनिया की एक मशहूर प्राइमेटोलॉजिस्ट हैं एंड एंथ्रोपोलॉजिस्ट हैं। प्राइमेटोलॉजिस्ट एक ऐसा इंसान होता है जो कि प्राइमेट्स के बारे में पढ़े। लाइक जो थियरी ऑफ एवोल्यूशन है कि जो इंसान है लाइक उनका एवोल्यूशन हुआ है बंदरों से, तो वही उन्हीं बंदरों के बारे में पढ़ना, तो वही प्राइमेट्स होते हैं, या उनका जो बेसिक सबसे बेसिक फॉर्म होता है तो वो प्राइमेट्स हैं, ठीक है। एंड एंथ्रोपोलॉजिस्ट एक ऐसा इंसान होता है जो कि ह्यूमन बीइंग ह्यूमन बींग्स के बारे में पढ़ता हो, उनकी उनका जो ओरिजिन है उनके बारे में पढ़ता हो, ठीक है। तो ये जो जेन गुडॉल थी ये एक दुनिया की जानी मानी प्राइमेटोलॉजिस्ट हैं एंड एंथ्रोपोलॉजिस्ट, तो जिसे सबसे ज़्यादा जाना जाता है कि ये इसने स्टडी करी है चिंपैंजीज़ के ऊपर, ठीक है। इसके लिए इसे सबसे ज़्यादा दुनिया में जाना जाता है। तो इसके जो डैड थे उसने इसे एक चिंपैंजी दिया था बचपन में, उसका नाम था जुबली, तो जिसकी वजह से इसका इंटरेस्ट बढ़ गया इन चिंपैंजीज़ में, इनको पढ़ने में, इनको समझने में एंड बाकी जो जानवर हैं उनके बारे में भी, ठीक है। तो ये 1960 में Gombe Stream National Park Tanzania में गई थी तो इन चिंपैंजीज़ को स्टडी करने के लिए। उसे बीए डिग्री जो है वो हासिल हुई है न्यू हैम कॉलेज कैम्ब्रिज से एंड इसने पीएचडी करा है इथोलॉजी में। इथोलॉजी अगर आपको नहीं पता, जो साइंस है एनिमल बिहेवियर का, तो मतलब साइंस की एक ब्रांच है जो कि एनिमल्स की बिहेवियर के बारे में पढ़ता है, तो उसे इथोलॉजी कहते हैं। तो ये एक मतलब इथोलॉजी में इसने पीएचडी करी, कहाँ से? डार्विन कॉलेज कैम्ब्रिज। तो जब एक इंसान पीएचडी करता है तो उसे research करनी पड़ती है, उसे थीसिस वगैरह सबमिट करने पड़ते हैं। तो इसने स्टडी करी लाइक इन्हीं चिंपैंजीज की एंड इनके इसके जो थीसिस थे तो उसका टाइटल था behaviour of free living chimpanzees. तो इसके बारे में इसने स्टडी करी थी एंड फिर इसने वो पब्लिश करी एंड इससे पीएचडी डिग्री जो है वो मिली है इथोलॉजी में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अब। Jane Goodall is a well-known expert of chimpanzees. She studied them and find out that they are like humans in feeling, smartness, families, and social relationships. She compiled her observations in her memoir, Through a Window, My 30 Years with the Chimpanzees of Gombe. In 1977, she made the Jane Goodall Institute to help chimpanzees and where young people in over 100 countries joined together to help. She spoke against animals in research, zoos, farms, and sports. She is also an environmental advocate uh, who talks about effects of climate change on endangered species. तो जो ये जेन गुडॉल है ये एक लाइक एक्सपर्ट है चिंपैंजीज को समझने में, इनको पढ़ने में, ठीक है। तो इसने इन्हें स्टडी करा एंड इसे ये चीज़ पता चली कि ये इंसानों की तरह ही हैं, लाइक इनकी भी फीलिंग्स होते हैं, ये भी इंसानों की तरह चालाक होते हैं, इनको ये भी समझदार होते हैं, इनकी भी फैमिलीज़ होती है एंड जो जैसे सोशल रिलेशनशिप हमारे होते हैं तो इनके भी वैसे होते हैं, ठीक है।
एंड uh, इसके जो सारी ऑब्जर्वेशंस थे लाइक इसने जब इनको इनका बिहेवियर पढ़ा चिंपैंजीज का बिहेवियर पढ़ा तो फिर इसने कुछ चीज़ें लाइक नोटिस करी एंड फिर इसने उन सब चीज़ों को अपने मेमवा में लिखा, ठीक है? तो मेमवा अगर आपको नहीं पता, जो इसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाई है तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ से देख सकते हो। तो मैं यहाँ पे थोड़ा सा ब्रीफली एक्सप्लेन करूँगा। तो जो मेमवा है, ये लाइक होता है कि एक इंसान जो है अपने खुद के बारे में लिखता है या उसकी ज़िंदगी में क्या हुआ पर्सनल फीलिंग्स के बारे में लिखता है पर्सनल ऑब्जर्वेशंस के बारे में लिखता है, बाकी आप उस वीडियो से लाइक देख सकते हो। तो उसका टाइटल जो इसने मेमवा लिखा, उसका टाइटल था through a window my thirty years with the chimpanzees of Gombe. तो 1977 में इसने एक इंस्टीट्यूट बनाया Jane Goodall इंस्टीट्यूट जहाँ पे ये चिंपैंजीज को हेल्प करते थे। एंड उस इंस्टीट्यूट में लाइक लगभग हंड्रेड कंट्रीज़ से जो यंग पीपल आते थे, वो इन जानवरों को हेल्प करते थे स्पेशली चिंपैंजीज ठीक है? तो ये जो Jane Goodall हैं लाइक इसने इस जो एनिमल्स हैं, इनके साथ जो क्रूअल बिहेवियर लाइक किया जाता है research में हम, हमें पता है जो जब एक बीमारी का हल ढूंढना होता है, इलाज ढूंढना होता है तो जो ये एनिमल्स हैं इनके ऊपर research करी जाती है तो ये लाइक इसने इसके ख़िलाफ़ बोला है या ज़ूज़ में जो एनिमल्स होते हैं इनको कैद करा जाता है एंटरटेनमेंट के लिए, हमारे एंटरटेनमेंट के लिए ही, या फार्म्स वगैरह में जो जानवर होते हैं एंड स्पोर्ट्स में जो जानवर यूज़ करे जाते हैं लाइक हॉर्स राइडिंग वगैरह तो इसमें जो जानवर यूज़ करे जाते हैं तो इसने इसके ख़िलाफ़ भी बात करी है कि आप ऐसे इनके साथ मत करो, ठीक है? एंड उसने एनवायरमेंटल मतलब वो एक एनवायरमेंटल एडवोकेट भी थी लाइक जो इस चीज़ को सपोर्ट करती हो। एंड इसने इस बारे में बात करी है कि जो क्लाइमेट चेंज है, इससे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है जो एंडेंजर्ड स्पीशीज़ है, वो स्पीशीज़ जो कि ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाली है, ठीक है? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Awards received Tyler Prize for Environmental Achievement, French Legion Prize of Honor तो ये अवार्ड्स इसे मिले हैं द मेडल ऑफ तंजानिया या जापान का prestigious Kyoto Prize Benjamin Franklin Medal in Life Science, Gandhi King Award for Non-Violence, Templeton Prize in 2021, and uh, in 2019 Time magazine named Goodall as one of the 100 most influential people in the world. तो 2019 में जो टाइम मैगजीन है उसने गुडॉल को like hundred most influential person जो थी दुनिया में तो uh, उनमें से एक ये भी थी। तो 2019 के टाइम मैगजीन में इसे भी मेंशन किया गया। Meaning of some important terms तो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स की मीनिंग देख लेते हैं जो कि आगे हमें टेक्स्ट को ये जो समरी है इसको समझने में हेल्प करेगी एंड टेक्स्ट को भी समझने में हेल्प करेगी, ठीक है? सबसे पहले ethology science of animal behaviour तो वो साइंस जो कि एनिमल बिहेवियर के बारे में जिसमें हम एनिमल बिहेवियर के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है? आर्कियोलॉजिस्ट एक ऐसा इंसान जो कि ह्यूमन हिस्ट्री के बारे में पढ़ता हो। प्लेनेटोलॉजिस्ट एक ऐसा इंसान जो कि लाइक फॉसिल्स के बारे में पढ़ता हूँ, ठीक है। Zoonotic diseases, diseases transmitting from animals to humans. Zoonotic diseases ये आप याद रखें, एक ऐसे मतलब वो डिजीज़ जो कि जानवरों से होके इंसानों में जाती हैं, जानवरों से होके ट्रांसफ़र हो जाती है फिर इंसानों में, ठीक है। तो ये आप याद रखिए क्योंकि इसका टेक्स्ट में, इसका समरी में बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ है। कैटास्ट्रोफ डिज़ास्टर्स एंड मतलब तबाही होना, फिर चीज़ों का ख़त्म होना, ठीक है। SARS severe acute respiratory syndrome, तो ये एक लाइक वायरस है जो कि रेस्पिरेटरी सिस्टम पे अटैक करता है, ठीक है। इसका ओरिजिन था चाइना में 2003 में। ये एक वायरल रेस्पिरेटरी डिजीज़ है। Corona virus group of viruses that cause a variety of respiratory diseases in humans and other animals. तो कोरोना वायरस एक स्पेसिफिक वायरस नहीं है, ये ग्रुप ऑफ वायरसेस हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल है कि ये रेस्पिरेटरी जो सिस्टम है उसको अटैक करते हैं, फिर इससे तरह तरह की बीमारियाँ पैदा होती है, ठीक है, रेस्पिरेटरी सिस्टम में। एंड एक तो इंसानों में, दूसरा जो एनिमल्स हैं तो इनमें डिजीज़ेस होती है फिर, ठीक है। एंथ्रोपोमॉर्फिक मतलब हैविंग ह्यूमन क्वालिटीज़, यहाँ पे जानवरों की बात हो रही है जिनको कि ह्यूमन क्वालिटीज़ हो, ठीक है। S I V simian immuno deficiency viruses, तो ये एस आई वी जो है ये सोर्स है एच I we का, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। About text the Covid nineteen pandemic, चलिए अब टेक्स्ट के बारे में इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। Jane Goodall's essay, The COVID-19 Pandemic, was published in Granta, a literary magazine in UK, in June 2020. The essay lists the reasons for the outbreak of the COVID-19 pandemic and talks about the long history of zoonotic diseases like SARS, HIV, AIDS, and Ebola. The author blames mankind for these diseases. She also suggests that what we must learn from COVID-19. जो Jane Goodall हैं, इसका जो ये ऐसे हैं द Covid नाइन्टीन Pandemic, इसे पब्लिश किया गया था ग्रांटा में जून 2020 में। ग्रांटा एक लिटरेरी मैगजीन है यूनाइटेड किंगडम का। तो इस ऐसे में हम देखते हैं कि जो Jane Goodall हैं वो ये बताती है कि क्या रीजंस रहे कि ये जो Covid नाइन्टीन Pandemic, ये जो वबा था, ये दुनिया में क्यों आया, तो इसके क्या रीजंस रहे, ठीक है। एंड वो उसके बाद बात करती है कि जो ज़ूनोटिक डिजीज़ है, ज़ूनोटिक डिजीज़ ऐसी डिजीज़ जो कि जानवरों से इंसानों में ट्रांसफ़र होती हैं, तो इनकी लॉन्ग हिस्ट्री के बारे में पढ़ते हैं। एंड फिर कुछ एग्जांपल्स भी वो देती हैं like SARS, H I V, AIDS, Ebola, ये लाइक ये डेडली वायरस है जिसकी वजह से ये बीमारियाँ फैली, ठीक है। तो उसके बाद जो ऑथर है ये बताती है कि जो इंसान है, मतलब जो ये बीमारियाँ हैं इसके ज़िम्मेदार इंसान खुद हैं, ठीक है, क्योंकि उन्होंने वैसे काम ही करे जिसकी वजह से ये बीमारियाँ पैदा हुई, ठीक है। एंड उसके बाद वो ये चीज़ भी मेंशन करती है कि हमें इस Covid नाइन्टीन से क्या चीज़ें सीखनी चाहिए, हमें क्या चीज़ें सीखने की ज़रूरत है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अब अपनी समरी की तरफ। Summary the Covid nineteen pandemic, चलिए अब इसकी समरी डिस्कस कर लेते हैं। तो ये इसकी डिटेल्ड समरी होने वाली है। तो इस समरी को पढ़ने के बाद आप जो टेक्स्ट जब पढ़ोगे तो मुझे नहीं लगता कि आपको कोई दिक्कत होगी वो सारी चीज़ें समझने में। एंड इसके बाद आप टेक्स्ट पढ़ोगे, अच्छे से पढ़ोगे एंड फिर मुझे नहीं लगता कि इंशाल्लाह आपका कोई भी क्वेश्चन छूटेगा। इस समरी को पढ़ने के बाद आप टेक्स्ट को बहुत अच्छे से पढ़ोगे एंड आपको पूरी जो सारी चीज़ें हैं वो आपको अच्छे से समझ में आ भी जाएगी। Summary the COVID nineteen pandemic. In this essay, Jane Goodall talks about the ongoing COVID 19 pandemic and its devastating impact on the world. She starts by appreciating the heroic efforts of doctors, nurses, and other caregivers who are uh, working hard during the pandemic. However, she also highlights how some of these uh, workers don't have enough protective gear and machines to help sick people, which has led to many deaths. She also says that the pandemic is not only making a lot of people suffer, but it's also destroying economies. Many people are losing their jobs and money, which makes life hard for them. तो इस ऐसे में जेन गुडॉल जो है वो बात करती हैं कि ये जो उस टाइम पे Covid-19 चल रहा था, ठीक है, क्योंकि उसने उस टाइम पे ऐसे लिखा है जिस टाइम पे Covid-19 चल रहा था, ठीक है, तो उस टाइम पे वो बात करती है कि ये जो Covid-19 है इससे क्या इफ़ेक्ट पड़ रहा है पूरी दुनिया के ऊपर, मतलब बहुत बुरे बहुत बुरा असर पड़ रहा था पूरी दुनिया पे, तो उसके बारे में इसने बात करी है। एंड ये स्टार्ट करती है कि लाइक डॉक्टर्स को, नर्सेज को एंड बाकी जो वर्कर्स हैं उनको लाइक अप्रिशिएट करती है, उनको हौसला अफजाई देती है कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, लाइक हीरोइक एफर्ट्स आप दे रहे हो इस Covid-19 Pandemic के टाइम पे, ठीक है। एंड वो सेम टाइम पे ये भी ये चीज़ भी हाईलाइट करती है कि कैसे ये जो वर्कर्स हैं एंड जो बाकी जो पेशेंट्स हैं वो कैसे जो अपनी जान है वो खो रहे हैं, क्योंकि इन डॉक्टर्स के पास, इन वर्कर्स के पास वो प्रॉपर इक्विपमेंट्स नहीं है, ठीक है, लाइक वेंटिलेटर्स वगैरह इन सब के इनके पास वो प्रॉपर जो चीज़ें हैं ये इनके पास अवेलेबल नहीं है, जिसकी वजह से एक तो इनकी डॉक्टर्स की एंड जो बाकी पेशेंट्स की वो, वो डेथ हो रही है। एंड वो डेथ्स जो है वो प्रिवेंट करी जा सकती थी, उनको बचाया जा सकता था, बट इनके पास वो प्रॉपर इक्विपमेंट्स नहीं है, तो जिसकी वजह से वो डेथ्स भी अब हो रही है। एंड वो आगे बात करती है कि ये जो Pandemic है इसकी वजह से खाली जो लोग हैं उसके हेल्थ पे ही असर नहीं पड़ रहा है, बट जो इकॉनमी है वो भी डिस्ट्रॉय हो रही है। जो लोग हैं इनके पास पैसा नहीं है, ये जो मतलब मोस्ट ऑफ द पीपल जो हैं ये अपनी जो जॉब है वो खो रहे हैं, जिसकी वजह से ये जो इनकी ज़िंदगी है वो बहुत हार्ड हो गई है इनके लिए, बहुत मुश्किल हो गई है इनके लिए गुजारना, क्योंकि खाने के लिए कुछ है ही नहीं इनके पास, क्योंकि जब पैसा नहीं है तो खाना कहाँ से आएगा। तो जो लोगों की ज़िंदगी है वो बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गई है, इनकम का कोई सोर्स नहीं है। According to Goodall, the tragedy is that humanity has brought this pandemic upon itself. People who study zoonotic diseases like COVID-19 had warned that diseases would spread that originate from animals into humans. About 80% of all new human diseases originate in this way. COVID-19 likely came from a wild animal in China's Wuhan seafood market, where they sold various terrestrial animals for meat along with uh, chickens and fish.
Since illegal, these animals are kept in small cages, crowded and slaughtered on spot. They come in contact with humans, their fluids can make people infected. SARS also originated in this way in another wildlife market in Guangdong, China. तो जो गुडाल है वो ये चीज़ बताती है कि उसके मुताबिक जो सबसे बुरी बात है कि जो ह्यूमैनिटी है, जो इंसान है, उन्होंने ये जो वबा है खुद अपने ऊपर लाया वैसे काम करके, ठीक है। आगे एक्सप्लेन करती है कि जो लोग जूनोटिक डिजीज़ के बारे में पढ़ते हैं, वो डिजीज़ जो जानवरों से इंसानों में फैलती है, तो लाइक Covid-19, तो उन्होंने ये चीज़ लाइक पहले ही वार्न करी थी कि जो डिजीज़ है वो ऐसे फैलेगी, लाइक जो इंसा जो इंसानों में आएगी, मतलब जानवरों से जानवरों से ट्रांसफ़र होके इंसानों पे जाएगी। एंड जो आज की एट्टी परसेंट जो न्यू डिजीज़ है वो इसी तरीके से पैदा होती है कि वो जानवरों में पहले होती है एंड फिर वो ट्रांसफ़र होती है, फिर वो लाइक इंसान जो है वो इन्फेक्टेड होते हैं एंड फिर वो उनमें फैल जाते हैं, फिर एक इंसान से दूसरे इंसान एंड फिर सबको वो फिर अपने चपेट में ले लेते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से बताते हैं कि ये जो Covid-19 है ये भी ऐसे ही आया कि लाइक चाइना के वुहान सी फूड मार्केट में, मतलब ये एक मार्केट होते हैं जहाँ पे ये जो जानवर हैं इनको लाइक सोल्ड किया जाता है, इनको मारा जाता है मीट के लिए। तो बहुत सारे जानवर हैं जो जंगली जानवर हैं, इनको मारा जाता है मीट के लिए along with chickens and fish. तो इन जानवरों के साथ इनको मारा जाता है। तो क्योंकि ये इलीगल होता है, लाइक फ़िश चिकन वगैरह ये तो ठीक है, बट ये वैसे जानवर भी मारते हैं जो कि इलीगल होते हैं, तो जिसकी वजह से इनको लाइक उनको स्मॉल केजेस में रखना पड़ता है जो कि क्राउडेड होता है, तो फिर वो एक दूसरे से इन्फेक्टेड होते हैं एंड फिर इनको लाइक उसी टाइम पे फिर वहीं पे मार दिया जाता है, इनको स्लॉटर किया जाता है, ठीक है। और जब इनको स्लॉटर किया जाता है, जब इनको मार दिया जाता है, तो ये ह्यूमंस के कंटैक्ट में आते हैं। इनके जो फ्लूइड्स होते हैं, बॉडी से निकलने वाले फ्लूइड्स लाइक यूरिन, ब्लड या बाकी जो चीज़ें हैं, इनकी वजह से जो इंसान है वो इन्फेक्टेड होते हैं। एंड फिर जब एक इंसान इन्फेक्टेड हो गया तो वो फिर बाकी जो लोग हैं वहाँ पे वो वहाँ पे उनको वो इन्फेक्ट कर देता है, ठीक है। तो ऐसे ही जैसे Covid-19 पैदा हुआ, ठीक है, लाइक जानवरों से, तो वैसे ही जो सार्स है वो भी लाइक ओरिजिनेट इसी तरीके से हुआ चाइना के एक दूसरे मार्केट में जो कि गुआंगडोंग चाइना में है, ठीक है। तो ये चाइना का एक प्रोविंस है, तो सेम वे में वहाँ पे भी लाइक जानवर के थ्रू ये एक इंसान में चला गया एंड फिर वहाँ पे भी उस टाइम पे ये वबा फैल गया, ठीक है। चलिए अब आगे बात करते हैं। Similar markets exist in other Asian countries and Africa has markets where alive and dead animals are sold for food too. This is a way for diseases to jump from animals to humans. तो जो सिमिलर मार्केट्स हैं वो एग्जिस्ट करते हैं एशिया की दूसरी जो कंट्रीज़ हैं एंड अफ्रीका के मार्केट्स में, जहाँ पे जो ज़िंदा है या जो जानवर हैं उनको मार दिया जाता है एंड फिर उनको बेच दिया जाता है फूड के लिए। तो ये एक नया तरीका है जो डिजीज़ है वो ट्रांसफ़र फिर होती है जानवरों से फिर ह्यूमंस में। तो डिस्कवरी पे एक शो आता है तो उसका नाम है कार्टर्स वॉर। तो उसमें दिखाया जाता है कि जो अफ्रीका के जंगलों में जो लोग हैं वो जानवरों को मारते हैं एंड फिर मार के उनको बेच देते हैं, ठीक है। तो जो उस शो को ऑर्गेनाइज़ करता है उसका नाम है कार्टर। तो वो फिर अफ्रीका के लोग जो हैं मतलब जो लाइक पुलिस वगैरह है तो उनकी हेल्प से उनको पकड़ने की कोशिश करते हैं। एंड फिर एक टाइम पे वो लाइक वो बेस बदल के गया उनके पास, तो उन्होंने उसे बोला कि हम तुम्हें एक चिंपैंजी देंगे, ठीक है, अगर तुम्हें चिंपैंजी चाहिए होगा तो हम तुम्हें वो देंगे। एक तो लाइक अगर तुम्हें मुर्दा भी चाहिए, अगर मीट चाहिए तो वो भी दे सकते हैं, एंड अगर तुम्हें ज़िंदा चाहिए तो वो भी हम दे सकते हैं, लाइक इलीगली। तो आप देख सकते हो कि वहाँ पे ये जो ट्रेडिंग है वो कितनी आम है, ठीक है। तो वैसे ही सिमिलर मार्केट्स एशिया में है, अफ्रीका में है, जहाँ पे ऐसी इनकी ट्रेडिंग होती है एंड इनको मार दिया जाता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Goodall emphasizes that zoonotic diseases also spread as humans continue to destroy natural vegetation. Doing so, animals are forced into closer contact with one another and with humans. This closeness provides opportunities for viruses and bacteria to cross species barriers, resulting in the creation of new diseases that affect both animals and humans. She gives two examples, one of the origin of HIV/AIDS pandemic, where chimpanzees infected with SIV were hunted and consumed as food, and second of deadly zoonotic bacterial disease Ebola, which crossed from animal reservoirs into apes and humans in Africa. तो जो गुडॉल है वो ये चीज़, इस चीज़ के ऊपर ज़ोर देती है, इस चीज़ के ऊपर गौर करती है कि ये जो डिजीज़ेज़ है, ज़ूनोटिक डिजीज़ेज़, ये खाली उन मार्केट्स की मार्केट्स में ही नहीं फैलती, बट इसके लिए कुछ अदर रीजंस हैं। लाइक जो ह्यूमंस हैं, जो इंसान हैं, वो कंटिन्यूसली डिस्ट्रॉय कर रहे हैं नेचुरल हैबिटेट को। लाइक जो जानवर जहाँ पे जंगल में रहते हैं उनको वहाँ पे प्रॉपर फूड मिल रहा है, प्रॉपर फैसिलिटीज़ वगैरह मिल रही है, तो जो इंसान है वो उनको डिस्टर्ब कर रहे हैं, वो नेचुरल हैबिटेट को ख़त्म कर रहे हैं, लाइक रोड्स बिल्ड करने के लिए, डैम्स बिल्ड करने के लिए, विलेजेस को एक्सटेंड करने के लिए। तो नेचुरल वेजिटेशन ख़त्म हो रहा है, जिसकी वजह से जो जानवर हैं वो एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आ रही हैं एंड ह्यूमंस के uh, साथ ह्यूमंस के कांटेक्ट में भी वो आते हैं, ठीक है। तो इस क्लोजनेस की वजह से, एक तो जब जानवर क्लोज आते हैं एक दूसरे के, तो इसकी वजह से जो बैक्टीरिया है एंड जो पैथोजेंस वगैरह हैं तो वो भी इंसान मतलब इन जानवरों से ट्रांसफ़र होके इंसानों में जाती हैं। तो एंड वो स्पीशीज़ बैरियर क्रॉस करते हैं। स्पीशीज़ बैरियर का मतलब होता है कि एक लाइक अल्लाह ताला जो है उसने निज़ाम रखे हैं कि अगर किसी जगह पे बीमारी होती है, मतलब किसी जानवर में बीमारियाँ फैलती है, ठीक है, तो लाइक फॉरेस्ट्स वगैरह में, तो अल्लाह ताला ने ऐसा निज़ाम रखा है कि वो जो बीमारी है वो वहीं पे रहती है, ठीक है, जब तक हम खुद जो इंसान है वो उसको डिस्टर्ब ना करे, तो वरना वो जो बीमारी है तो वो वहीं पे रहेगी, वो लाइक उतना नहीं फैलती, वो एक लाइक इलाके में रहती है, ठीक है। बट जितना जो इंसान है वो नेचुरल हैबिटेट को ख़त्म कर रहे हैं, तो इसकी वजह से ये जो बीमारियां हैं, ये जो स्पीशीज़ बैरियर है, ये भी ख़त्म हो रहा है। मतलब जितना हम नेचुरल हैबिटेट को ख़त्म कर रहे हैं, इसकी वजह से जो स्पीशीज़ बैरियर है वो भी ख़त्म हो रहा है। तो इसकी वजह से जो डिजीज़ है वो पैदा होती है। एक तो जानवरों में भी मतलब एक जानवर से दूसरे जानवर में वो ट्रांसफ़र हो रही है, दूसरा कि जानवरों से फिर वो इंसानों में भी ट्रांसफ़र हो रही है एंड इफ़ेक्ट कर रही है सबको फिर। तो ये दो एग्जाम्पल देती है। जो गुडॉल है दो एग्जाम्पल देती है। एक तो H I V AIDS pandemic का, जो कि चिम्पैंजीज से लाइक आया, वो इन्फेक्टेड थे लाइक एस I we से। एस I we मैंने बताया जो कि सोर्स है एच I we का, ठीक है। तो उनको मार दिया गया, उनका शिकार किया गया एंड फिर उनको फूड के लिए खाया गया, मतलब ग़िज़ा के लिए खाया गया, जिसकी वजह से इंसानों में भी वो बीमारी फैल गई, लाइक एच I V AIDS फिर इंसानों में भी फैल गया। एंड सेकेंड चीज़ की जो डेडली जूनोटिक बैक्टीरियल डिजीज़ है इबोला, तो ये भी लाइक इसने भी एनिमल जो रिजर्वायर्स थे ये क्रॉस करा एंड फिर वो एप्स में चला गया एंड उसके बाद ह्यूमंस में चला गया अफ्रीका में। तो ये जो इबोला है ये भी एक लाइक वायरस है जिसकी वजह से पहले तो फीवर वगैरह होता है, फिर इंटरनल ब्लीडिंग वगैरह होती है एंड ये भी एक डेडली वायरस है। तो इसकी वजह से भी मतलब ये जो इबोला वायरस है ये फिर फैल गया एप्स में, लाइक बंदरों में फैल गया एंड बंदरों में फिर ये इंसानों में फैल गया, अफ्रीका के इंसानों में फैल गया, जिसकी वजह से फिर ये पूरी दुनिया में फैल गया। Another big reason is the trafficking of wild animals and their body parts, which is a huge business run by criminals. Not only it is really cruel and making species extinct, but it can also create new diseases that transfer from animals to humans. Animals that are exported illegally from one country to another country carry viruses and bacteria with them. Even the trade of young wild animals like monkeys, raccoon dogs, birds and reptiles is a problem. तो एक और रीज़न ये भी है लाइक ट्रैफिकिंग। तो इससे पहले हमने दो रीज़न देखे। सबसे पहले जो मार्केट्स में बीमारियाँ पैदा होती है उससे रिलेटेड डिजीज़ेस क्या है, लाइक Covid-19 एक्स्ट्रा। एंड उसके बाद हमने दूसरा रीज़न देखा कि इंसान जो है वो नेचुरल हैबिटेट को ख़त्म कर रहे हैं, लाइक इबोला वायरस हमने देखा। एंड अभी तीसरा रीज़न यही है कि वो है trafficking of wild animals, like जो इनका स्मगलिंग किया जाता है या इनका इलीगली एक्सपोर्ट किया जाता है एक कंट्री से दूसरी कंट्री में ले जाने के लिए। एक तो जानवरों का, दूसरे इनके बॉडी पार्ट्स का लाइक इनकी स्मगलिंग होती है, इनकी ट्रैफिकिंग होती है। तो ये इलीगली होता है। ये एक बिजनेस जो है वो बन गया है क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है जो कि क्रिमिनल्स रन करते हैं, ठीक है। तो पहली बात कि ये तो एक तो जानवरों के लिए क्रूअल है, लाइक इनके साथ बुरा बर्ताव किया जाता है, इनको क्राउडेड केजेस में रखा जाता है एंड इसकी वजह से स्पीशीज़ एक्सटिंक्ट हो रही है। तो ये दो रीज़न तो हैं ही। एंड इसके साथ आ, ये वजह बन जाता है कि जो नई डिजीज़ेस हैं वो क्रिएट होती है, क्योंकि जब इन जानवरों के एक जगह से दूसरी जगह ले जाया जाता है तो ये अपने साथ जो बैक्टीरिया है, जो वायरसेस है वो भी अपने साथ ले जाते हैं, जिसकी वजह से ये बाकियों को फिर इन्फेक्ट करते हैं, बाकी जानवरों को इन्फेक्ट करते हैं एंड जो इंसान है उनको भी फिर इन्फेक्शन होता है, ठीक है। तो आ, मतलब जो यंग वाइल्ड एनिमल्स हैं, ठीक है, तो वो भी एक प्रॉब्लम बन जाता है, ठीक है। वो इसलिए क्योंकि वो भी अपने साथ जो वायरसेस है वो भी ले जाते हैं। तो वरना जो लाइक जो लाइक जानवर हैं जो बूढ़े हैं वो उनके पास तो वायरसेस होते ही होते हैं। लाइक जो बूढ़ा होता है तो वो ऑलरेडी बीमार होता है। बट जो यंग वाइल्ड एनिमल्स हैं लाइक एनिमल्स लाइक बंदर होते हैं या रकून डॉग्स, तो रकून डॉग्स ये भी एक जानवर होता है। तो अगर आपने गार्डियंस ऑफ द गैलेक्सी देखी होगी जो रॉकेट है उसमें, तो वो एक रकून डॉग है। एंड बाकी जो बर्ड्स हैं जानवर रेप्टाइल्स वगैरह, तो जब जब लाइक ये यंग होते हैं तो ये भी एक प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं जिसकी वजह से जो ये बीमारियाँ हैं वो फैलती हैं, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। In 1892, Paris, a disease called parrot fever, caused from wild parrots brought as pets. It spread uh, from people to people in different European countries. Bringing wild animals home can be a reason for creation of new diseases. She provides historical examples of zoonotic diseases such as the bubonic plague, transmitted by fleas carried by rats, which caused the Black Death and devastated medieval Europe. तो अ, 1892 की बात है पेरिस में, तो वहाँ पे एक डिज़ीज़ फैल गई जिसका नाम था पैरट फीवर, ठीक है, जो कि अ, मतलब एक लड़की थी, उसने जो वाइल्ड पैरट्स हैं, जंगलों में जो पैरट्स होते हैं उनको घर लाया, तो उसकी वजह से फिर अ, उसे फीवर हो गया। एंड देखते ही देखते वो जो फीवर हैं वो यूरोप के लाइक बाकी जो कंट्रीज़ हैं वहाँ में भी, वहाँ पे भी फैल गया। तो जो वाइल्ड एनिमल्स को घर लाना है, लाइक उनको पेट्स बनाना है, तो ये भी एक रीज़न बनता है जिससे कि जो जूनोटिक डिजीज़ेस हैं वो फैलती है, ठीक है। एंड वो फिर एग्जांपल यहाँ पे देती है बबूनिक प्लेग का, तो ये भी एक डिजीज़ है जिसकी वजह से फीवर वगैरह होता है। तो ये भी एक डिजीज़ है, ठीक है, जो कि ट्रांसमिट होती है, लाइक रैट्स पे मक्खियाँ बैठती हैं एंड फिर उन मक्खियों की वजह से ही फिर ये इंसानों में फैल गया एंड इसकी वजह से ब्लैक डेथ हो गई। ब्लैक डेथ हो गई। ब्लैक डेथ का मतलब है कि लाइक बहुत ज़्यादा इस टाइम पे लोग जो हैं वो मर गए, लाइक सौ मिलियन के करीब या उससे भी ज़्यादा जो लोग हैं वो मर गए। <clears throat> एंड जिसकी वजह से जो पूरा जो मिडीवल यूरोप है उसमें बहुत ज़्यादा जाने गई, बहुत ज़्यादा लाइक उसमें नुकसान हुआ। लाइक फोर्टीन सेंचुरी की ये बात है, तो उस टाइम पे बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ यूरोप में, ठीक है। तो ये इसकी एग्जांपल थी लाइक जो ट्रैफिकिंग ऑफ वाइल्ड एनिमल्स हैं, तो इससे भी जो बीमारियां हैं वो फैलती हैं, लाइक इससे पैरट फीवर जो है वो फैल गया या बबूनिक प्लेग जो है वो उसी से फैल गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। Domestic animals also pose risks of zoonotic diseases. Goodall mentions the Middle East Respiratory Syndrome (MERS), which crossed the species barrier from domestic dromedary Arabian camels, perhaps through the consumption of undercooked camel meat or drinking their milk. She also highlights the crowded and inhuman conditions of factory animal farms worldwide as ideal opportunities for pathogens to jump into the human population. The Spanish flu pandemic 1918-90 transmitted from wild birds into commercial duck farms in China and into an industrial pig farm in Iowa, USA, caused killing of 30 million people. Another coronavirus, uh, Nipah virus, spreaded in this way. तो जो डोमेस्टिक एनिमल्स हैं इनकी वजह से भी ये फोर्थ रीज़न बन जाता है। तो इनकी वजह से भी जो जूनोटिक डिजीज़ है तो उनका खतरा है, उनके पैदा होने का खतरा है, ठीक है। गुडाल जो है यहाँ पे एग्जांपल देती है एम ई आर एस जो है मिडल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम जो कि रेस्पिरेटरी सिस्टम पे अटैक करता है, ठीक है। तो ये बताती है कि ये जो डिजीज़ है वो कैसे फैल गई, जो अरबियन कैमल्स है इनका लोगों ने जो मीट है वो कंजम करा एंड मतलब जो पका हुआ नहीं था, पूरा पका हुआ नहीं था, तो वो मीट इन्होंने खाया या शायद इनका मिल्क पीने से जो लोग हैं इनके अंदर ये जो डिजीज़ है वो फैल गई, ठीक है। तो ये एक और चीज़ हाईलाइट करती है कि जो फैक्ट्री फार्म्स में जो क्राउडेड एनिमल्स होते हैं लाइक जिनको कमर्शियली कमर्शियल यूज़ के लिए मतलब कमर्शियल पर्पज़ के लिए यूज़ करा जाता है तो वो भी एक आइडियल कंडीशन देते हैं कि जिससे पैथोजेंस जो है वो लाइक क्योंकि वो क्राउडेड होते हैं तो एक जानवर से, एक जानवर में अगर कोई वायरस वगैरह होगा तो वो ट्रांसमिट होगा सारे जानवरों में, फिर इंसानों में। तो ये एक आइडियल कंडीशन होती है कि जो जैसे ये जूनोटिक डिजीज़ क्रिएट होती है, ठीक है। वो एग्जाम्पल देती है फिर यहाँ पे स्पेनिश फ्लू की जो कि नाइनटीन एटीन नाइनटीन नाइन्टी में ट्रांसमिट हुआ वाइल्ड बर्ड से वो ट्रांसमिट हुआ एक चाइना के कमर्शियल डक फार्म में। एंड फिर उसके बाद वो एक इंडस्ट्रियल पिग फार्म में चला गया जो कि लोवा यूएसए में। तो इस वजह से जो चाइना है वहाँ पे भी ये फैल गया एंड जो यूएसए है तो वहाँ पे भी ये फैल गया, जिसकी वजह से लगभग तीस मिलियन के करीब जो लोग थे वो इस स्पेनिश फ्लू से मर गए। तो एक और एग्जाम्पल यहाँ पे है, एक और कोरोना वायरस जिसका नाम था निपा वायरस, तो वो भी सेम वे से स्प्रेड हो गया, सेम वे से फैल गया। तो तीन इसके एग्जाम्पल हैं लाइक एम ई आर एस, एक दूसरा स्पेनिश फ्लू और निपा वायरस। तो ये लाइक जो डोमेस्टिक एनिमल्स से एंड जो इन ह्यूमन कंडीशंस होती है लाइक फैक्ट्री फार्म्स से भी जो जूनोटिक डिजीज़ेस हैं वो पैदा होती है। Our disrespect for natural world and animals have caused problems. We have harmed a lot of nature, especially uh, tropical forests, which are home to many plants, animals, and even tiny bacteria and viruses, which is dangerous. People enter natural habitats to build villages, farms, roads. Uh, they cut down forests, build dams and mines, and as animal habitats shrink, they lose more forest foods and uh, animals are forced to raid crops. तो हमारा जो डिसरेस्पेक्ट है नेचुरल वर्ल्ड की तरफ से एंड नेचुरल वर्ल्ड की तरफ एंड एनिमल्स के लिए, तो उसकी वजह से हमें प्रॉब्लम हो रही है। मतलब जितना ज़्यादा हम नेचर को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, जितना ज़्यादा हम पेड़ काट रहे हैं, स्पेशली जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट्स हैं जहाँ पे थ्रू आउट द ईयर बारिश होती है, जितना हम उसे इफेक्ट कर रहे हैं, जितना हम उसे लाइक काट रहे हैं, तो उतना ही हमारे लिए डेंजरस है। क्योंकि जो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट्स होते हैं ये लाइक घर होते हैं बहुत सारे प्लांट्स के लिए, बहुत सारे एनिमल्स के लिए, इवन जो टाइनी बैक्टीरिया हैं, जो वायरसेस हैं, तो ये उनके लिए घर हैं। तो जब हम उनको काट रहे हैं तो ये जो है ये आ, मतलब ह्यूमन से ह्यूमंस के क्लोज कांटेक्ट में आते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से जो बीमारियां हैं तो वो फैलती है। जो इंसान है वो नेचुरल हैबिटेट जो है उनको ख़त्म कर रहे हैं धीरे धीरे, ताकि जो उनकी विलेजेस है वो एक्सटेंड हो जाए, जो रोड्स है वो बिल्ड हो जाए, फार्म्स बनाने के लिए, डैम्स बनाने के लिए, माइंस बनाने के लिए, ठीक है। तो जितना ज़्यादा हम नेचुरल जो हैबिटेट है इनको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, तो इनको ख़त्म कर रहे हैं, तो उतना ही ये हमारे लिए डेंजरस है, क्योंकि उतना ही जो नेचुरल हैबिटेट है वो श्रिंक होता जा रहा है एंड ये जो जानवर हैं, ये अपना जो फूड है वो लूज़ कर रहे हैं, तो इनको जब ग़िज़ा नहीं मिलेगा, तो इनको जब खाना नहीं मिलेगा, तो ऑब्वियसली ये इंसानों की तरफ आएंगे, उनके जो क्रॉप्स हैं, उनकी जो फसलें हैं, तो वहाँ पे आएंगे तो वो खाना स्टार्ट करेंगे। अगर कोई ऐसा जानवर होगा जो कि मीट खाता हो, तो वो जो मतलब जो फार्मर्स की जो लाइक कैटल्स होते हैं, मवेशी होते हैं, तो ये फिर उन पे भी अटैक कर देते हैं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। The author says that things are just getting worse. We kill, traffic, sell animals for food, fur, and medicine. We even use them in circuses for fun. Each of these animals is a unique individual, uh, not just a part of species. Long ago, uh, people didn't want to talk about uh, animals uh, having feelings or emotions. Even uh, she was told not to talk about these things. तो जो ऑथर है वो ये बताती है कि ये जो चीज़ें हैं, लाइक जो थिंग्स है, ये जो लाइक uh, हम जो कर रहे हैं, ये दिन ब दिन बदतर होता जा रहा है। लाइक हमारा जो बिहेवियर है टुवर्ड्स नेचर, तो ये दिन ब दिन बदतर होता जा रहा है, ठीक है। हम जानवरों को मारते हैं, uh, हम उन्हें स्मगल करते हैं, हम उनको बेचते हैं फूड के लिए, ग़िज़ा के लिए, ठीक है, उनकी जो स्किन है उसके लिए या दवा बनाने के लिए हम उनको हम उनका यूज़ करते हैं लाइक अपने आप को एंटरटेन करने के लिए भी सर्कसेज में, ठीक है। तो ये जो हर कोई जो जानवर है ये खाली एक स्पीशी का पार्ट ही है, ये एक इंडिविजुअल है। जैसे इंसान की अपनी एक पहचान है, इनकी भी अपनी एक पहचान है। तो बहुत पहले जो लोग थे वो इस चीज़ के ऊपर बात नहीं करना चाहते थे कि जो जानवर हैं इनकी भी फीलिंग्स होती हैं, इनके भी इमोशंस होते हैं। इवन आज भी ऐसे लोग हैं जो कि इस चीज़ के ऊपर बात नहीं करना चाहते कि लाइक जो एनिमल्स है इनकी भी अपनी एक पहचान है, इनकी भी इमोशंस हैं, इनकी भी लाइक फीलिंग्स हैं। तो लोग इनके ऊपर बात नहीं करना चाहते, बट ये सच है, इनकी भी फीलिंग्स होती हैं एंड इनको भी हर्ट होता है। They said only humans have those, but that's not true. Even as a child, she knew her dog had feelings, and it was obvious chimps too had feelings when she studied them. Her professors disagreed, but she did not listen to them and did not assume human superiority. She had a role model in Darwin and uh, a great supervisor, Professor Robert Hinde. Uh, he was strict at first, but uh, he changed his mind when he saw the truth of her dog and her chimps. तो जो लोग हैं वो ये बताते थे कि खाली ह्यूमंस जो हैं इनकी फीलिंग्स होती है एंड uh, बाकी किसी की जानवर की नहीं है, बट ऐसा सच नहीं है, ठीक है। इवन जब ये राइटर जो चाइल्ड थी, uh, जब ये चाइल्ड थी तो उसे तब भी पता था इसकी जो डॉग है उसकी फीलिंग्स है, एंड जब इसने चिंपैंजीज को स्टडी करा तो तब भी इसे पता चला इनकी भी फीलिंग्स होती है। जो प्रोफेसर्स थे उसके वो डिसएग्री करते थे इससे, बट ये उनकी बात नहीं सुनती थी। वो एज्यूम करते थे कि जो ह्यूमन्स हैं वो सबसे सुपीरियर है, सबसे आला है, बट इसने इस चीज़ को एज्यूम नहीं करा क्योंकि इसका जो रोल रोल मॉडल था तो वो डार्विन था, तो उससे बहुत ज़्यादा इंस्पायर थी। एंड इसका जो प्रोफेसर था लाइक रॉबर्ट हिंडे, तो उससे भी ये बहुत ज़्यादा इंस्पायर हुई। फर्स्ट ऑफ ऑल वो इसके लिए स्ट्रिक्ट था, बट जब उसे पता चला या उस ये प्रोफेसर भी उन बाकी प्रोफेसर्स की तरह ही सोचता था कि इनकी फीलिंग्स नहीं होती, बट फिर इसने जो अपना माइंड है वो चेंज किया जब इसे पता चला कि जो राइटर हैं इसके डॉग के बारे में जो चिंपैंजीज है उसके बारे में उन्हें इन्हें पता चला, तो इसने भी अपना जो माइंड है चेंज किया एंड इसने भी एक्सेप्ट करा कि इनकी भी फीलिंग्स होती है, इनके भी।
इमोशंस होते हैं। Little by little, science has realized that we are not separated from other animals, but part of the same group. The pandemic has caused a lot of suffering for humans, but let's also think about the billions of animals like monkeys, dogs that scientists use in experiments to find cures. That uh, they are smart, feel pain, and suffer too. Most used animals in medical research are rats. Rats are very clever, they suffer most in experiments. So we should use our amazing intellects to find ways to study diseases without hurting animals. When we work in harmony, unity, we become better people and reach our full human potential. तो धीरे धीरे जो साइंस है वो भी इस चीज़ को रियलाइज़ कर रही है कि हाँ इनकी भी लाइक फीलिंग्स होती हैं एंड हम भी इनका ही पार्ट हैं। लाइक ये जो इकोसिस्टम है तो uh, मतलब जो जानवर हैं वो इंसानों पे डिपेंड है लाइक ट्रीज़ पे डिपेंड है तो सेम वे में लाइक हर कोई जो है वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है? तो हम लाइक इससे डिफरेंट नहीं है, हम भी इसका पार्ट हैं। तो ये जो Pandemic है लाइक ये जो वबा है तो इसकी वजह से हमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई, बहुत ज़्यादा सफरिंग हमें उठानी पड़ी लाइक इंसानों को। लेकिन इस चीज़ की वजह से, इस Pandemic की वजह से हमें ये चीज़ भी सोचने को मिली कि उन बिलियंस ऑफ जान उन बिलियंस ऑफ एनिमल्स का क्या होगा, ठीक है? क्या होता होगा लाइक मंकीज़ डॉग्स रैट्स वगैरह का जिन्हें साइंटिस्ट यूज़ करते हैं लाइक एक्सपेरिमेंट्स में यूज़ करते हैं ताकि वो जो बीमारियाँ हैं उनका हल ढूंढ सके, उनका जो क्योर है वो ढूंढ सके। तो जो आ, मतलब ये जानवर होते हैं तो ये भी स्मार्ट होते हैं लाइक ये भी फील करते हैं पेन को एंड इनको भी हर्ट होता है। तो जो सबसे ज़्यादा जो जानवर यूज़ करे जाते हैं मेडिकल research में तो वो रैट्स है, शायद इसलिए क्योंकि उनका शायद डीएनए जो है वो मैच होता है इंसानों से। तो जो रैट्स है वो बहुत क्लेवर होते हैं एंड ये ज़्यादा बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं एक्सपेरिमेंट्स में, ठीक है। तो हमें क्या करना चाहिए कि हमें अपने दिमाग का यूज़ करना चाहिए ताकि हम डिजीज़ को स्टडी करें एंड एक साथ काम करना चाहिए, लाइक सभी कंट्रीज़ को एक साथ काम करना चाहिए, वरना हम न्यूक्लियर रिस्क के पीछे भाग रहे हैं, ठीक है, वेपन्स बनाने में। तो अगर इसके बजाय हम उनको एक तरफ रखें एंड इस चीज़ के ऊपर ज़्यादा फोकस करें कि कैसे हम बिना जानवरों को हर्ट करें जो डिजीज़ेस हैं उनका हल ढूंढ सकते हैं, उनका जो लाइक एंटीडोट है वो ढूंढ सकते हैं, तो तब हम इस दुनिया को एक बेटर प्लेस बना सकते हैं, जो लोग हैं वो भी बेटर बन सकते हैं। तो एंड उस तरीके से जो इंसान है वो अपने फुल पोटेंशियल का इस्तेमाल करके इन जानवरों का बिना हर्ट किए हुए जो बीमारियां हैं इनका इलाज ढूंढ सकते हैं। All around the world, people are being forced to stay at home because of Covid-19, but it's also making people help each other more. In UK, is business is uh, making extra pizzas for healthcare workers because people donated money. In China, volunteers take care of pets left behind during lockdown. In Italy, people sang opera and some shared numbers online in case lonely and frightened people needed someone to talk. Celebrities read books online for kids who can't uh, go to school.
Many good things show people uh, how people cared and helped each other. तो uh, पूरी दुनिया में जो लोग हैं उनको फोर्स किया जा रहा था कि वो घर पे रहे, सेफ रहे, uh, क्योंकि बाहर लॉकडाउन चल रहा था Covid-19 की वजह से, ठीक है। अ, तो जो लोग थे वो घर में थे, लेकिन इस चीज़ की वजह से अ, ये हुआ कि जो लोग हैं वो एक दूसरे को हेल्प भी करने लगे, एक दूसरे की केयर भी करने लगे। जैसे कि यूके में एक बिजनेस है, तो उसने क्या किया, उसने एक्स्ट्रा पिज़्ज़ाज बनाना स्टार्ट कर दिया ताकि ये जो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं इनको फ्रेश फूड मिले, क्योंकि लोगों ने जो पैसा है वो डोनेट करा, ठीक है। तो चाइना में क्या हुआ कि जो वॉलंटियर्स है उन्होंने लाइक जो ये पेट्स थे इनका टेक केयर करा, इनका ध्यान रखा, क्योंकि जब लोग घरों में बंद थे तो वो तो खुद का केयर नहीं कर सकते थे, तो पेट्स का कहाँ से रखते। बट जो कुछ वॉलंटियर्स ऐसे आए जिन्होंने उनका भी ध्यान रखा। सेम जो इटली में जो लोग हैं उन्होंने मतलब यूनिटी का इजहार करते हुए जो ओपेरा है वो लाइक एक सिंगिंग फॉर्म होती है तो वो गाया। एंड कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने जो नंबर्स हैं वो ऑनलाइन शेयर करे ताकि अगर कोई ऐसा इंसान होगा जिसे ज़रूरत होगी बात करने की, जो अकेला होगा, जो डरा हुआ होगा, तो वो किसी से बात कर सके। जो सेलिब्रिटीज़ हैं उन्होंने जो बुक्स है वो ऑनलाइन रीड करी उन बच्चों के लिए जो कि स्कूल नहीं जा सकते थे, ठीक है। बहुत सारी अच्छी चीज़ें हुई, लाइक जो लोग हैं वो एक दूसरे की केयर करने लगे, एक दूसरे की हेल्प करने लगे। तो ये पॉसिबल हुआ बस Covid-19 की वजह से, वरना सभी लोग जो हैं अपने लाइक काम में बिजी थे, तो ये सब चीज़ें मुमकिन नहीं थी उस टाइम पे। In big cities worldwide, many people are experiencing good things because of pandemic. They breathe clean air, see stars and hear bird voices uh, without traffic noises. In the oceans, marine life is experiencing joy because ships and loud technology is no longer creating noise. Some leaders want things to go back to normal, which could mean more pollution and harm. But many people want change. They don't want pollution again. Uh, they want better treatment with nature. We can uh, hope that more people will demand change from governments and businessmen so that things would get better before it's too late. तो uh, बड़े शहरों में क्या हुआ कि uh, मतलब पूरी दुनिया में बड़े शहरों में क्या हुआ कि जो लोग हैं उन्होंने एक्सपीरियंस करा, लाइक अच्छी चीज़ें उन्होंने एक्सपीरियंस करी uh, इन इस Pandemic के टाइम पे। लाइक uh, हाँ दुख भी था उनको, लाइक प्रॉब्लम्स भी हो रही थी, बट लाइक अच्छी चीज़ें भी हुई इस टाइम पे कि जो लोग हैं उन्होंने जो साफ जो एयर है, साफ जो हवा है वो पीना स्टार्ट कर दिया, क्योंकि वरना वो पोल्यूशन से भरा रहता था, ठीक है। जो एयर था वो हमेशा पोल्यूट रहता था, ठीक है। तो वो क्लियरली स्टार्स को देख रहे थे, वरना पोल्यूशन की वजह से वो भी नहीं दिखते थे। तो वो जो बर्ड्स की जो साउंड्स हैं वो भी उनको सुन सकते थे, क्योंकि नॉइज़ पोल्यूशन भी नहीं था, ट्रैफिक का ट्रैफिक का जो नॉइज़ है वो भी नहीं था, या बाकी चीज़ों का मशीन्स का जो नॉइज़ है वो भी नहीं था। तो जो ओशंस में जो मरीन लाइफ है, मतलब जो पानी में जो लाइफ है, तो वो भी खुश थी, वो भी एक्सपीरियंस कर रही थी जॉय को, क्योंकि जो शिप्स वगैरह आवाज़ें करते थे या पोल्यूशन पानी में भी था तो वो भी अब कम हो रहा था, तो वो भी अब खुश थी, ठीक है। तो कुछ लीडर्स जो हैं वो चाहते हैं कि जो चीज़ें हैं वो बैक टू नॉर्मल हो जाए, जिस जो जिसका ये मतलब है कि लाइक हम बिल्कुल वही सब चीज़ें करें जैसे हम पहले करते थे, जिसकी वजह से जो मोर पॉपुलेशन मोर पोल्यूशन होगा, लाइक ज़्यादा पोल्यूशन होगा एंड ज़्यादा जो नेचर है उसको लाइक like, उसको प्रॉब्लम होगी या उसको नुकसान होगा, ठीक है। बट जो लोग हैं वो चाहते हैं कि अ, मतलब वो चेंज लाना चाहते हैं, ठीक है। वो पोल्यूशन नहीं चाहते दोबारा कि हम फिर से वही सेम चीज़ें करें जैसे हमने हम पहले करते थे या हमने इस Pandemic से कोई भी सबक नहीं सीखा। तो जो लोग हैं वो चाहते थे कि लाइक चीज़ों को चेंज करें, वो चाहते थे कि जो नेचर है इसके साथ बेटर ट्रीटमेंट करा जाए, जो फॉरेस्ट्स हैं इनका ध्यान रखा जाए, जो ट्रीटमेंट है टुवर्ड्स एनिमल्स तो ये भी हमारा सही हो। लाइक जो सर्कसेस में, जो जूज़ में एनिमल्स के साथ ट्रीटमेंट करा जाता है तो ऐसा नहीं हो, या मेडिकल research में जो एनिमल्स को यूज़ करा जाता है तो ऐसा नहीं हो। एंड वो फिर आगे बताती हैं कि हम यही होप कर सकते हैं कि जो लोग हैं ये गवर्नमेंट से, ये बिजनेसमैन से डिमांड करें कि लाइक जो ये चीज़ें हैं इनको चेंज करो, ठीक है। जो ट्रेंड चल रहा था इससे पहले कि लाइक पोल्यूशन का या नेचर को हार्म करने का, तो ये जो ट्रेंड है ये चेंज हो जाए ताकि जो चीज़ें हैं वो सुधर जाए बिफोर इट्स टू लेट। तो देर होने से पहले जो चीज़ें हैं वो सारी सुधर जाए, ठीक है। The essay ends on a positive note with Goodall expressing her strong belief that having experienced the drastic effects of our thoughtless actions, we will now work collectively for a better and a safer future. तो जो ये ऐसे हैं ये एक पॉजिटिव नोट के साथ एंड होता है, लाइक एक होप के साथ एंड होता है कि जो गुडाल है ये एक्सप्रेस करती है, लाइक ये डिज़ायर एक्सप्रेस करती है कि या इसे यकीन है कि जो इंसान है उन्होंने अपनी जो केयरलेस एक्शंस है, मतलब उन्होंने देखा कि हमारी वजह से जो नेचर है उसके ऊपर क्या असर पड़ा, या इन टर्न फिर हमारे ऊपर हमारी ही एक्शंस का क्या असर पड़ा। तो ये सब जो सारी चीज़ें हैं इंसानों ने लाइक ये चीज़ें एक्सपीरियंस करी। तो इसके बाद हम कह सकते हैं कि लाइक ये सब चीज़ें जब उन्होंने एक्सपीरियंस करी तो हम आ, क्या कर सकते हैं कि हम एक साथ अब काम करें, लाइक जो पहले हम करते थे वो ना करके लाइक एक साथ काम करे, हारमोनी में काम करे, यूनिटी में काम करे, एंड जो ये दुनिया है इसको एक बेटर प्लेस बनाए जीने के लिए, एंड जो हमारा मुस्तकबिल है या आने वाली जो हमारी जनरेशन है हम उनके लिए पहले ही खतरा पैदा ना करें। तो इसके साथ ही ये जो वीडियो है ये यहाँ पे ख़त्म होती है, ये जो समरी है ये यहाँ पे ख़त्म होती है। तो इसके बाद आप जो टेक्स्ट है तो उसको पढ़ सकते हो, तो इंशाल्लाह आपको सारी जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो जाएगी एंड मुझे नहीं लगता कि आपका कहीं पे भी डाउट रहेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, comment कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Have a nice day.